इस वीडियो में हम पढ़ेंगे टोक्यो ओलंपिक्स और टोक्यो पैरालंपिक्स के बारे में, है ना। तो देखिए दोनों का आयोजन कहाँ पर हुआ है? जापान में हुआ है, जापान की राजधानी टोक्यो में। तो सबसे पहला प्रश्न यही, ठीक है। तो सबसे पहला प्रश्न ये है कि टोक्यो ओलंपिक 2021 उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन है? देखिए उद्घाटन समारोह की बात की जा रही है तो एमसी मैरी कॉम और मनप्रीत सिंह। मनप्रीत सिंह कौन है? ये है जो पुरुष हॉकी टीम है इंडिया की, उसके कप्तान है। एमसी मैरी कॉम का आप सभी को पता है क्या है, बॉक्सर। नेक्स्ट प्रश्न, जुलाई 2021 में Tokyo Paralympic के लिए देवेंद्र झाझरिया ने किस खेल में क्वालिफाई किया है? तो वो क्या है, वो भाला फेंकते हैं। नेक्स्ट है टोप, टोक्यो जापान ओलंपिक 2021 समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन है? तो बजरंग पुनिया। ओलंपिक 2021 में भारत की तरफ से पहला रजत पदक किसने जीता? तो मीराबाई चानू। देखिए इसमें क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्या है, मैंने क्वेश्चन वैसे एक्स्ट्रा भी बहुत सारे ऐड किए हुए हैं, लेकिन इसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वो तो सबसे पहला यही है कि इनका आयोजन कहाँ, किस देश में हो? जापान में, जापान की राजधानी टोक्यो में, ठीक है। तो ये पहला रजत रजत पदक किसने जीता, दूसरा किसने जीता, ये आपसे नहीं पूछा जाने वाला। इसमें क्वेश्चन क्या बनेगा कि ध्वजवाहक का एक प्रश्न बन सकता है कि समापन समारोह में या उद्घाटन समारोह में। दूसरी बात कि कुल पदक कितने जीते, भारत का स्थान कितना रहा, भारत ने गोल्ड मेडल कितने जीते और वो गोल्ड मेडल किसने जीता, या जो इन खिलाड़ियों ने पार्टिसिपेट किए, खासकर जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता, वो किस खेल से रिलेटेड है। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि टोक्यो पैरा ओलंपिक में भारत के लिए दूसरा मेडल किसने जीता? तो पीवी सिंधु ने, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। Tokyo Olympic 2021 का आदर्श वाक्य क्या था? तो इसका था united by emotion, option B इस प्रश्न का राइट आंसर। नेक्स्ट है Tokyo Olympic 2021 में हाल ही में किस देश ने हिस्सा लेने से मना कर दिया था? तो इसका आपको पता ही होगा, उत्तरी Korea, North Korea. Next, Neeraj Chopra किस खेल से संबंधित है? तो नीरज चोपड़ा का आप सभी को पता ही है, वो क्या कहें, जेवलिन थ्रोअर, यानी कि भाला फेंक खेल से वो संबंधित हैं और इन्होंने ही एक जो गोल्ड मेडल जीता वो इनके ही द्वारा जीता गया है। लगातार दो बार ओलंपिक खेलों में मेडल जीतने वाली प्रथम महिला कौन बनी? तो पीवी सिंधु। और जो किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन। नेक्स्ट है, भारत ने Tokyo Olympic 2021 में हॉकी में कौन सा पदक जीता है? तो जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है कांस्य, क्योंकि आपको पता है कि बहुत सालों के बाद भारत हॉकी के सेमीफाइनल में, सॉरी फाइनल में पहुंचा था और कौन सा मेडल जीता है? कांस्य, ये भी आप याद रखेंगे। फाइनल में नहीं, सेमीफाइनल में, है ना। नेक्स्ट प्रश्न, ओलंपिक छल्ले कितने महाद्वीपों को दर्शाते हैं? देखिए पांच छल्ले हैं और कितने महाद्वीपों को? पांच ही महाद्वीपों को दर्शाते हैं। नेक्स्ट है, ओलंपिक खेलों में पीला रंग किस महाद्वीप को दर्शाता है? जो पीले रंग का छल्ला होता है, आपको पता है पांच अलग अलग कलर के छल्ले होते हैं, उसमें पीला रंग है एशिया महाद्वीप को दर्शाता है, ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, अब देखिए टोक्यो ओलंपिक में जो सबसे ज़्यादा मेडल किस देश ने जीते, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। प्रश्न बनेगा कि ओलंपिक जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक या समर ओलंपिक्स टोक्यो हुए हैं उसमें पदक तालिका में शीर्ष पर कौन सा देश था? तो यूनाइटेड स्टेट। यूनाइटेड स्टेट ने टोटल 113 मेडल जीते हैं, दूसरे नंबर पर चाइना, और सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल भी यूनाइटेड स्टेट ने ही, यूएसए ने ही जीते हैं, जी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाली भारत की पहली महिला तैराक कौन है? तो ये भी कोई इतना इंपॉर्टेंट प्रश्न नहीं है, आप याद रखना चाहे तो रख सकते हैं, ठीक है। ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाली भारत की पहली महिला नौका चालक कौन है? तो नेत्रा कुमानन। नेक्स्ट है, टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत ने कुल कितने मेडल जीते? तो सात मेडल जीते हैं, जिसमें एक स्वर्ण है, दो सिल्वर मेडल है और दो एक तीन और चार सात क्या होंगे ब्रॉन्ज मेडल यानी कि कांस्य पदक। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में। ओलंपिक लोगों में कितने शल्य होते हैं? पांच ऑलरेडी बता चुका हूँ। Tokyo Olympics 2020 में भारत कौन से स्थान पर रहा? ये भी इंपॉर्टेंट है। अड़तालीस में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की आधिकारिक भाषा कौन सी है? ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, फ्रांसीसी और अंग्रेजी। देखिए इसमें सिर्फ क्वेश्चन जो है वो आपके पाँच से सात क्वेश्चन ही आपको पढ़ने हैं कुल मिलाकर ओलंपिक और पैरालंपिक से। Tokyo Paralympic 2021 का शुभंकर क्या है? ये इंपॉर्टेंट है, सोमाइटी। देखिए किसकी बात की है? पैरालंपिक। ओलंपिक होगा यानी कि ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, तब उसका जो था वो था मिराई तोबा। पैरालंपिक का क्या है शुभंकर? सोमाइटी। Tokyo Paralympic 2021 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो 19 पदक जीते हैं। अब बात हो रही है पैरालंपिक की। Tokyo Paralympic 2021 में भारत ने कुल कितने स्वर्ण पदक जीते? तो कुल कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? पाँच। पांच स्वर्ण पदक जीते हैं, आठ रजत पदक जीते हैं, आठ और पाँच तेरह और छः उन्नीस, छः क्या होंगे ब्रॉन्ज मेडल यानी कि कांस्य पदक। नेक्स्ट है, और देखिए ये जो पदक उन्नीस जीते गए हैं, ये खिलाड़ियों के नाम मैंने आपको दे रखे हैं, ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपसे ये प्रश्न बन सकता है कि ये खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है। तो पैरा ओलंपिक्स में जो उन्नीस पदक जीते गए हैं वो इन खिलाड़ियों के द्वारा जीते गए हैं, ठीक है। तो जी आप देख देख सकते हैं। इसमें जो इंपॉर्टेंट है अवनी लेखरा, अवनी लेखारे होगा या लेखरा है ना, तो ये नहीं होगा। बस आपने ये याद रखना कि जी किस खेल से संबंधित, तो निशानेबाज हैं जी, और इन्होंने दो मेडल जीते, एक स्वर्ण पदक और दूसरा कांस्य पदक। जिन्होंने देखिए स्वर्ण पदक जीता है उनका तो आपको पता ही होना चाहिए कि वो किस खेल से संबंधित है। देवेंद्र झाझरिया का मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, भाला फेंक इन्होंने रजत पदक जीता है। निषाद कुमार के बारे में हम बात करेंगे, निषाद कुमार हिमाचल से हैं, हाई जंप से जो इन्होंने पार्टिसिपेट किया था और इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है, जो ऊना डिस्ट्रिक्ट से संबंधित हैं। इनके बारे में अगर आप और जानकारी जानना चाहते हैं तो आप गूगल कर सकते हैं इनके बारे में, ये प्रश्न बन सकता है, ठीक है। निषाद कुमार हाई जंप और सिल्वर मेडल जीता है। मरियप्पन थंगावेलु ये भी याद रखेंगे, हाई जंप है। बाकी भी आप देख सकते हैं जी हैं सत्रह खिलाड़ी जिनके द्वारा उन्नीस मेडल जीते गए हैं, क्योंकि इनके द्वारा दो खिलाड़ी हैं जिनके द्वारा दो दो पदक जीते गए हैं। कौन कौन से हैं? एक तो जो सिंह सिंहराज अधाना और दूसरी अवनी लेखरा। नेक्स्ट है Tokyo Paralympic 2020-21 में उद्घाटन समारोह में भारत के नए ध्वजवाहक कौन थे? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये फील्ड असिस्टेंट जो अभी हुआ है एचपीयू का, उसमें जो क्वेश्चन पूछा गया है टेक चंद।
नेक्स्ट, Tokyo Paralympic 2020-21 में समापन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन थे? तो ये भी इंपॉर्टेंट है, अवनी लेखरा, ठीक है। Tokyo Paralympic 2021 में जो मैं बता चुका हूँ कांस्य कितने जीते हैं ना। नेक्स्ट, Tokyo Paralympic 2021 में पदक तालिका में भारत का स्थान <clears throat> क्या रहा? चौबीसवां। देखिए चौबीस का दो गुना अड़तालीस, अड़तालीसवां स्थान रहा है ग्रीष्मकालीन ओलंपिक या समर ओलंपिक्स या जो ओलंपिक है ना, चौबीसवां स्थान यानी कि अड़तालीस का आधा चौबीसवां रहा है पैरालंपिक में भारत का। अवनी लेखरा का संबंध किस खेल से है? तो शूटिंग से, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। Tokyo Paralympic 2020-21 में दो मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी क्यों बन गई? इसलिए ये इंपॉर्टेंट है कि ये किस खेल से संबंधित है, निशानेबाज, क्योंकि इनके बारे में देखिए बहुत सारे प्रश्न बन रहे हैं, ठीक है। अ, सिल्वर मेडल जीता हुए कहाँ के जिला अधिकारी हैं, ये भी याद रख सकते हैं, क्योंकि देखिए जो जिला अधिकारी हैं उसके बावजूद इन्होंने मेहनत की और इन्होंने पैरालंपिक में क्या जीता, सिल्वर मेडल। क्या नाम है इनका? सुहाग एल एथिराज, नोएडा उत्तर प्रदेश के जो क्या हैं, जिलाधिकारी। Tokyo Paralympic 2021 का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ? देखिए 2020 लिखा हुआ कहीं दिख रहा आपका, दिख रहा आपको कहीं 21। देखिए ये है Tokyo Olympic 2020, लेकिन कोरोना के चलते इनका आयोजन 2021 में हुआ, ठीक है। दूसरी बात एक और याद रखिएगा कि ये जो ओलंपिक हुए हैं ये था संस्करण बत्तीसवां, किसका? समर ओलंपिक या ग्रीष्मकालीन ओलंपिक। पैरालंपिक का था जे सोलहवां, देखिए फिर वही बत्तीस का आधा सोलह, ठीक है। बत्तीसवां था ये ग्रीष्मकालीन का संस्करण, यानी कि बत्तीसवीं बार ओलंपिक का आयोजन किया जा रहा था और सोलहवीं बार पैरालंपिक का आयोजन किया जा रहा था। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि 2024 में कहाँ पर इसका आयोजन होगा? पेरिस। पेरिस कहाँ पर है? फ्रांस में। 2028 में कहाँ पर होगा? Los Angeles, Los Angeles USA में। भाविना बेन पटेल का संबंध टेबल टेनिस। Tokyo Paralympic 2020-21 में निषाद कुमार ने हाई जंप में कौन सा पदक जीता? ये याद रखेंगे निषाद कुमार हैं हिमाचल से और हिमाचल के ऊना डिस्ट्रिक्ट से, रजत पदक जीता हाई जंप में। नेक्स्ट, Tokyo Olympic 2021 का शुभंकर क्या है? अब जे ओलंपिक, पहले था पैरालंपिक का क्या था? सोमाइटी, अब जे है ओलंपिक का क्या है? मिराई तोबा। जा तो आपको ऐसा आएगा क्वेश्चन कि शुभंक Tokyo Olympic 2020-21 का शुभंकर था, तो वहाँ पर दोनों होंगे, मिराई तोबा स्लैश क्या होगा? सोमाइटी। तो इसका आंसर आप ये लगा देंगे फिर। तो ये थे प्रश्न Tokyo Olympics और पैरालंपिक से जुड़े हुए। इसमें जो महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपको बता देता हूँ कि 2024 में कहाँ पर आयोजन होगा, 2028 में कहाँ पर आयोजन, आयोजन होगा। जिनका आयोजन अभी हुआ है टोक्यो में, टोक्यो किस देश की राजधानी है? जापान के, जापान देश में आयोजन हुआ। कौन सा संस्करण था? बत्तीसवां और पैरालंपिक का सोलहवां संस्करण था। कुल मिलाकर अगर बात की जाए जो ओलंपिक है, समर ओलंपिक, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, इसमें सबसे जो टॉप पर कौन सा देश रहा तो यूएसए, और अगर पैरालंपिक की बात की जाए तो चाइना नंबर वन पर रहा है, ठीक है।
भारत के स्थान के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। दूसरी बात निषाद कुमार का आप याद रखेंगे, नीरज चोपड़ा का याद रखेंगे, क्योंकि एथलेटिक्स में पहली बार भारत ने गोल्ड मेडल जीता है, पहली बार, ठीक है, गोल्ड मेडल की बात की जा रही है। और व्यक्तिगत स्पर्धा की बात की जाए तो जो भारत का दूसरा गोल्ड मेडल है, इससे पहले अभिनव बिंद्रा ने भी शूटिंग में व्यक्तिगत स्पर्धा में क्या जीता है, गोल्ड मेडल जीता है। और ये उसके बाद नीरज चोपड़ा, नीरज चोपड़ा किस स्टेट से हैं, तो हरियाणा से हैं। तो बस इतनी सी बातें आपने याद रखनी है, बाकी आपको इससे रिलेटेड कुछ भी नहीं पूछा जाने वाला। शुभंकर क्या था ये याद रख सकते हैं, ध्वजवाहक ये आप याद रखेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन बने हैं। बाकी कुछ भी आपको इससे रिलेटेड नहीं पूछा जाने वाला कि, आ, कि पहला रजत पदक किसने जीता, दूसरा रजत पदक किसने जीता, मीराबाई चानू किस खेल से रिलेटेड है, ये आप याद रखेंगे, वेट लिफ्टर है ना। पीवी संधू बैडमिंटन, और ये पहली महिला है जिन्होंने दो बार लगातार दो ओलंपिक्स में मेडल जीता है। तो बस ये सारे प्रश्न आपने याद रखने हैं। और देखिए ज़्यादातर जो पॉसिबिलिटी यही है कि इससे पहले वीडियो अवार्ड्स एंड जो मैंने डाली है ऑनर्स वाली, वो और एक जे इसी में से आपके Current affairs कवर हो जाएंगे, इसी में से जाने की आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसे नेक्स्ट वीडियो मैं डालूंगा जिसमें कि जो भारतीय सेनाओं, तीनों सेनाओं के प्रमुख कौन-कौन से हैं और कुछ जो नियुक्तियां हुई हैं जिनसे प्रश्न बन सकता है उसके बारे में, और हिमाचल Current affairs की एक अलग से वीडियो भी मैं आपके लिए लेकर आ जाऊंगा, ताकि Current affairs तो आपको बिल्कुल जो भी एक दो तीन क्वेश्चन आने वाले हैं वो बिल्कुल आपके क्या हो जाए, नंबर पक्के हो जाए, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा।